दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं crypto currency के बारे में कि crypto currency क्यों बैन नहीं किया जा सकता, इसकी वजह क्या है। तो सबसे बड़ी वजह ये है कि पूरी दुनिया में इसके इन्वेस्टर्स मौजूद हैं जो कि crypto currency में ट्रेड करते हैं। तो इस वजह से इसको बैन नहीं किया जा सकता है, क्योंकि अगर crypto currency को बैन किया जाता है तो दुनिया में जितने भी देश हैं सभी देशों पर इसका इफ़ेक्ट पड़ेगा। जितने भी देश हैं वहाँ के जहाँ जितने भी लोग ट्रेड करते हैं उन सब पर इसका इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो इस वजह से इसे बैन नहीं किया जा सकता है और इस वजह से हम लोगों को इसमें डरने की कोई बात नहीं है। आप इजीली इसमें ट्रेड कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये न्यूज आती है, बस इससे थोड़ा इफ़ेक्ट ये होता है कि मार्केट क्रैश हो जाता है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इसमें बहुत से रीज़न्स होते हैं, इसके पीछे भी बहुत से कारण होते हैं कि किस लिए ऐसा किया जा रहा है, तो बहुत से रीज़न हैं। तो खैर हमें इससे कोई मतलब नहीं है, बस इतना हमें पता होना चाहिए कि अगर crypto ban की कोई भी न्यूज़ आती है तो ये crypto currency Ban नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये पॉसिबल ही नहीं है। क्योंकि अगर इसे बैन किया जाता है तो दुनिया के जितने भी कंट्री हैं, जितने भी इन्वेस्टर्स हैं, जो भी लोग इसमें इन्वेस्ट किए हैं और काफ़ी बड़ी-बड़ी जो कंपनियां होती हैं वो लोग भी इसमें इन्वेस्ट करते हैं, तो, तो ये पॉसिबल नहीं है, तो उनका भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा। तो इस वजह से अगर ये कभी भी बैन होता है तो क्या होगा कि यहाँ पे जितने भी ट्रेडर्स हैं उनको कुछ टाइम दिया जाएगा कि ताकि वो अपने एसेट्स जो भी जो भी कॉइन उनके पास हो वो सारे कॉइन्स वो सेल करके अपना इन्वेस्टमेंट जो भी पैसा हो वो निकाल सकते हैं। तो ऐसा किया जा सकता है, क्योंकि तो भी इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर सभी सभी को पता चल जाएगा कि एक महीने बाद या पंद्रह दिन बाद बंद होने वाला है तो कोई भी यहाँ पे तो कोई भी यहाँ पे आसानी से अपना जो भी वो इन्वेस्टमेंट करेगा वो इन्वेस्टमेंट निकाल सकता है और उसके बाद यहाँ से बाहर हो सकता है। तो इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है किसी पर भी, तो इसलिए किसी को भी इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। बस ये समझ लीजिए कि जब भी crypto ban का न्यूज़ आता है या crypto Ban से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ आती है तो उससे ये इफ़ेक्ट पड़ता है कि जो भी करेंसीज होती हैं, चाहे जो चाहे वो बड़ी करेंसीज हो, चाहे वो अल्ट कॉइन्स हो, जो भी हो, सभी पर इसका इफ़ेक्ट पड़ता है और मार्केट क्रैश हो जाता है। बस इससे यही इतना इफ़ेक्ट पड़ता है और कुछ भी नहीं होता है। और अगर इसे बैन करना होगा, अगर गवर्नमेंट बैन करना चाहती है तो हम लोगों को टाइम दिया जाएगा, जो भी इसमें इन्वेस्ट करते हैं उन सभी को टाइम दिया जाएगा।
उन सभी को टाइम दिया जाएगा, फिर उस टाइम में वो सभी अपने एसेट्स को, जो भी कॉइन उनके पास है वो सेल करके और उसके बाद अपना इन्वेस्टमेंट निकाल सकते हैं। उसके बाद ही ये बैन होगा। तो इस तरीके से ये बैन किया जा सकता है और नहीं तो और कोई तरीका नहीं है बैन होने का। तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप ट्रेड करते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आराम से आप ट्रेड करिए, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपका कोई भी पैसा लॉस होने वाला नहीं है। अगर आप जब तक चल रहा है तब तक आप प्रॉफिट ले सकते हैं और जब ये बैन होगा तो सभी को पता होगा कि ये बैन होने वाला है और सभी के पास टाइम होगा अपना इन्वेस्टमेंट निकालने की। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद।